हाई फ्रेंज, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल दीपा एंड लालवानी और वेलकम टू माई मॉम्स किचिन आज का वीडियो रिक्वेस्टेड वीडियो है, आज के वीडियो में हम पाउबाजी बना रहे हैं पाउबाजी को हम धिवाली के दिन या किसी ओकेजन पे या कभी कोई गैस्ट आए तब बनाते हैं तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं पाउबाजी बनाने के लिए हमें चाहिए होते हैं काफी सारे वेजिटेबल्स तो हमने ले लिए 100 ग्राम मतर जिसे हमने छील लिया फिर हम ले रहे हैं 500 ग्राम आलू जिसे हमने छील लिया और पीसिस में कट कर दिया फिर हम ले रहे हैं 100 ग्राम फूल गोबी चार से पांच फूल हमने ले लिया फिर हम ले रहे हैं 100 ग्राम पत्ता गोबी जिसे भी हमने कट कर दिया है फिर हमने ले लिया एक बैंगन जिसे हमने कट कर दिया जैसे हम उसे चेक कर पाएं कि बैंगन सही है या नहीं फिर हमने ले लिए दो कप पानी सबजियों को कट करके डालना एक easy trick है हम चाहें तो पूरी सबजी डाल सकते हैं पर हमने कट करके डाला है अब हम कुकर को बंद कर देंगे और गैस पर 4 सीटी लगने तक इसे रखेंगे फ्रेंज मेरी यूट्यूब चैनल दीपा एंड लालवानी को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को लाइक, शेर और कमेंट करें हमने एक कडाई को गैस पर रख दिया और इसमें 4 बड़े चमच तेल डाल दिया तेल को हम हलका सा गरम करेंगे और इसमें हम अद्रक लसन और मिर्ची का पेस्ट डालेंगे पेस्ट बनाने के लिए हमने 10 से 12 लसन की कलियां ले ली डेड इंज अद्रक का तुकड़ा और 2 हरी मिर्च ले ली पेस्ट को हम हलका सुनेरा होने तक भूनेंगे गयस को slow रखेंगे अब हम इसमें 200 ग्रम प्यास डालेंगे प्यास को हमने mixer में चला लिया प्यास को भी हम हलका सुनेरा होने तक बूनेंगे हलका सुनेरा कलर आ गया है अब हम इसमें शिम्ला मिर्च डालेंगे हमने शिम्ला मिर्च को छोटा छोटा कट कर लिया हम शिम्ला मिर्च को सॉफ्ट होने तक बूनेंगे प्याज और शिम्ला मिर्च को साथ में बूनेंगे प्याज और शिम्ला मिर्च बून गये हैं अब हम इसमें थोड़ा सा ओल और एट करेंगे इसमें हम दो बड़े चमच तेल डालेंगे और इसमें हम सुखे मसालों को बूनेंगे अगर हम इस स्टेप पर मसालों को बूनेंगे तो सबजी में अच्छा कलर आएगा सबजी में अच्छा कलर आया इसलिए हमने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर यूज किया है एक चमच कश्मीरी लाल पाउडर फिर हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे दो चमच लाल मिर्च पाउडर अगर आप तीखा कम खाते हैं तो आप देट चमच लाल मिर्च पाउडर डाले फिर हमने तीन चमच दनिया पाउडर डाला है और आधा पाउबाजी का मसाला इस स्टेप में डालेंगे और एक लास्ट में डालेंगे एक चमच पाउबाजी मसाला सभी मसालों को हम अच्छे से बूनेंगे मसाले भून कर रेड़ी है अब हम इसमें टमाटो प्यूरी डालेंगे चार मीडियम टमाटर को हमने मिक्सर में चला लिया वजन में करीबन तीन सो ग्राम टमाटर लिये है टमाटर को हम अच्छे से बूनेंगे अब हम इसमें नमक डाल देंगे हमने दो चमच नमक डाला है या नमक स्वादनुसा पाउबाजी को हमने थोड़ा स्पाइसी बनाया है आप अगर मसाले कम खाते हैं तो थोड़े मसाले कम डालिए अब हम साथ में दो चमच अमचूर पाउडर भी डाल देंगे और अच्छे से टमाटर में मिक्स कर लेंगे और टमाटर और प्यास की अच्छी सी एक प्यूडी बना लेंगे जैसे जैसे प्यास और टमाटर पकेंगे साइट से तेल निकलना शुरू होगा तो एक अच्छी सी ग्रेवी बनेगी जैसे जैसे ग्रेवी बनती जाएगी टमाटर का पानी सुखता जाएगा और पूरा तेल उपर की तरफ आ जाएगा पांच से छे मिनट में पूरा तेल उपर की तरफ आ जाएगा और ग्रेवी बन जाएगी जैसे ही ग्रेवी बनती है हम इसे ढख कर और गैस बन कर देंगे और देख लेते हैं सबजिया बॉयल होई कि नहीं सबजिया बॉयल हो गई है अब हम बैंगन को अलग कर रहे हैं बैंगन में हम बैंगन का छिलका हटा देंगे इसी तरह सभी बैंगन में से छलका हटा देना है दूसरे सब्जियों को हम चननी में छाण लेते हैं मतर को हम अलग कर देंगे और बाकी सब्जियों को हम मैश कर लेंगे मैंने इसे फोक से मैश किया है आप चाहें तो डिरेक्ली आप मैशर से मैश कर सकते हैं जब हम सबजी बनाते हैं गैस शुरू करते हैं फिर से ग्रेवी को अब हम इसमें बैंगन डाल देते हैं बैंगन को हम अच्छे से बून लेंगे बैंगन को तेल में बूनने से उसका कच्चापन चला जाएगा बैंगन बून गया है अब हम इसमें दूसरी सबजियां डालेंगे दूसरी बॉयल की हुई सबजियां जिनने हमने फोक से मैश कर लिया है सारी सब्जियों को हमने ग्रेवी में डाल दिया अब हम एक चमच पाउबाजी मसाला डालेंगे जो हमने पहले से बचा कर रखा था सब्जियों को हम ग्रेवी के साथ मिक्स करेंगे पाउबाजी टेस्ट में स्पाइसी और चटपटी लगती है काफी लोगों को पसंद आती है आप भी ये रेसिपी ट्राय करें और मुझे भी बताएं आपको रेसिपी कैसी लगी अब हम मैशर के साथ हम सब्जी को थोड़ा और मैश करेंगे जैसे सब्जी थोड़ी स्मूध बन जाए पाउबाजी को हमने अच्छे से मैश कर लिया है सब्जी बुनकर रेडी है अब हम इसमें मटर डाल देंगे जो हमने अलग करके रखे थे इन्हें भी हम सब्जी में मिक्स कर देंगे सब्जीयों को बॉयल कर टे टाइम जो पानी बच्चा था उसे हम सब्जी में डाल देंगे नई तो हम एक कप पानी सब्जी में डालेंगे पानी को अच्छे से सब्जी में मिक्स करेंगे और उसे थोड़ा पकने देंगे सब्जी में से पूरा तेल उपर की तरफ आ गया है सब्जी बनकर रेडी है सब्जी बुन गई है अच्छे से बस एक इंग्रीडियन बाकी है वो है हरा दनिया हम थोड़ा ज़्यादा हरा दनिया डालेंगे जिससे पाउंबाजी में अच्छी टेस्ट आएगी तो चलिए डाल देते हरा दनिया पाउंबाजी को हम पाउं के साथ रोटी के साथ या स्लाइस ब्रेट के साथ भी सर्व कर सकते हैं ज्यादा तर इसे हम पाउं के साथ ही सर्व करते हैं फ्रेंज हम पाउंबाजी को दिवाली के दिन मनाते हैं क्योंकि इसमें साथ सबजियों का कॉम्बिनेशन होता है और दिवाली के दिन हमें साथ सबजियां बनानी होती है पाउ भाजी बनकर रेड़ी है इसे डख कर रख देंगे और गैस बन कर देंगे पाउ भाजी को हम पाउ ब्रेट के साथ सव करते हैं तो चलिए तवे पे पाउ को सेख लेते हैं हम इसे बटर में या ओईल दोनों में सेख सकते हैं हमने एक चमच बटर ले लिया उसमें हम पाओं को सेख रहे हैं पाओं को हमने दो पीसिस में कट कर लिया और इसे हम बटर में सेख रहे हैं पाओं को हम दोनों तरफ से बटर में सेख रहे हैं कि पाउं को फिलिप कर देते हैं दूसरी तरफ से भी बटर लगा लेते हैं कि आप स्ड़की जब हे लोगा लátा अणरा लाओ जब स्वोड़ो ऑपाद dependence कि परस्वोड़ों पाते हैं हैं लोगगा जल स्कार्च भब हाओ भ만 राट चाया कर राद। झाल झाल पाओं को दोनों तरफ से शेख लिया चली अब इसे हम एक प्लेट में नकाल देते हैं और इसे हम पाओं बाजी के साथ सव करेंगे एक प्लेट में हमने पाओं बाजी ले ली थोड़ा सा नीबू थोड़ा सा प्यास बारी कटा हुआ हरा दनिया आदा जमच बटर पाओं के साथ सव करेंगे था य